Internalized homophobia क्या होता है? दोस्तों, अगर आप में से कोई भी अपनी सेक्सुअल ओरिएंटेशन को लेकर कंफ्यूज है या आप अपने सेक्सुअल ओरिएंटेशन से नाराज़ हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। And I urge all of you to watch this video till the end, because इस वीडियो में हम बात करेंगे कि internalized homophobia होता क्या है, क्यों होता है, वो आपकी मेंटल हेल्थ को कैसे इफेक्ट कर सकता है और उसको ओवरकम करने के क्या क्या उपाय हो सकते हैं। So let's dive in directly to the video. क्या होता है ये internalized homophobia? जब आप अपने खुद के ही सेक्सुअल ओरिएंटेशन को क्वेश्चन करने लग जाते हो कि आप ऐसे क्यों हो, आपको ऐसा नहीं होना चाहिए, लोग क्या कहेंगे, लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे, मैं ऐसा क्यों हूँ, कहीं मैं पागल तो नहीं, कहीं मैं किसी बड़ी मेंटल बीमारी का शिकार तो नहीं हो गया। तो ये जो चीज़ है, ये थिंकिंग, ये थॉट प्रोसेस, ये बिलीफ सिस्टम आपको ट्रबल देती है, आपको परेशान करती है और उस चीज़ से आप डर जाते हो, नर्वस हो जाते हो। इसी को कहते हैं internalized homophobia. अब जानते हैं ये होता कैसे है। हम सबको पता है कि हमारी सोसाइटी में होमोसेक्सुअलिटी के बारे में क्या क्या मान्यताएं फैली हुई हैं, लोग होमोसेक्सुअल्स को, L G B T Q community वालों को किस नज़र से देखते हैं। अब ये जो सोसाइटी की जो थिंकिंग है, ये जो प्रेजुडाइज है, उसी एनवायरनमेंट में आप भी बड़े हुए हो, ये आपके कॉन्शियस में छप चुका है और आपको पता है कि सोसाइटी आपको किस नज़र से देखेगी। उसी के डर से ये होमोफोबिया क्रिएट होता है, क्योंकि आप अपने सेक्सुअल ओरिएंटेशन को इजीली एक्सेप्ट नहीं कर पाते, आप अपने ही माइंड में खुद से लड़ते रहते हो, आपका माइंड खुद से ही कन्फ्लिक्ट्स क्रिएट करता रहता है और आप एंजाइटी, डिप्रेशन का शिकार हो जाते हो। सोचो, अगर आपको बार बार ये बोला जाए, ये बताया जाए कि तुम गलत हो, गलत हो, गलत हो, तो वो चीज़ ऑटोमेटिकली आपके माइंड के अंदर आ ही जाएगी, आपके सबकॉन्शियस में वो छप जाएगी, आप उसका कुछ नहीं कर सकते। अब थोड़ा जानने की कोशिश करते हैं कि ये होमोफोबिया किस तरह से मैनिफेस्ट करता है। सबसे पहले होता है डिनायल। ज़्यादातर लोग ये मानने के लिए रेडी ही नहीं होते कि उनका ओरिएंटेशन होमोसेक्सुअलिटी की तरफ है और वो इसीलिए डिनायल मोड में जीते हैं। Number two is self criticism. हर वक्त, हर टाइम अपनी सेक्सुअलिटी को लेके क्रिटिसाइज करते रहना और धीरे धीरे आप अनवर्दी फील करना स्टार्ट कर देते हो। आपको ये लगता है कि आप किसी के लायक नहीं हो। Number three, fear of exposure. आपको लोगों को बताने से डर लगता है, आप किसी से अपने मन की बात शेयर नहीं कर सकते, किसी को अपनी सेक्सुअलिटी के बारे में बता नहीं सकते because of fear of rejection. आपको लगेगा कि सामने वाला आपको नहीं समझेगा, आपके साथ रिलेशन कट कर देगा, चाहे वो फैमिली हो चाहे वो आपके दोस्त हो। Number four, relationship struggles. आप अपनी जितनी भी रिलेशनशिप बनाएंगे उसमें आपको दिक्कतें आएंगी because self doubt already आपके अंदर आ चुका है। उस सेल्फ डाउट की वजह से, उस सेल्फ क्रिटिसिज्म की वजह से आप अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाओगे and you will be always in the belief that सामने वाला जो भी आपका पार्टनर है is not happy with you. And number five is mental health issues. जिन लोगों को भी ये internalized homophobia है उनको एंजाइटी, डिप्रेशन, इवन हमने देखा है कि ड्रग अब्यूज तक की चीज़ें भी उनमें आ जाती हैं और अलग अलग तरीके के मेंटल हेल्थ इश्यूज उनको फेस करने पड़ते हैं। आप जिन लोगों से भी ये चीज़ें सुनते हो, देखते हो, समझते हो, सोसाइटी में इसका जो भी प्रभाव है, सोसाइटी की जो भी मेंटालिटी है इस चीज़ को लेके, वो एक्सटर्नल है, लेकिन अगर वो बार बार आपके माइंड में आती जाए तो वो धीरे धीरे एक्सटर्नल फैक्टर इंटरनलाइज्ड होने लगते हैं और इसी वजह से ये फोबिया क्रिएट होता है। आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा कि इसे ओवरकम कैसे किया जाए, तो इसे ओवरकम किया जा सकता है। आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। Number one, SelfAcceptance. जैसे मैंने कहा, ज़्यादातर लोग डिनायल मोड में जीते हैं, बिल्कुल डिनायल में नहीं रहना है। जो भी आपका सेक्सुअल ओरिएंटेशन है आप उसको एक्सेप्ट करें, because acceptance is always first step towards healing. Number two, educate yourself. Always remember, knowledge is power. अगर आपके पास नॉलेज है तो आप कोई भी परेशानी ईजीली सॉल्व कर सकते हो। होमोसेक्सुअलिटी के बारे में पढ़िए, जितना पढ़ सकते हैं पढ़िए, आर्टिकल्स पढ़िए, स्टडीज़ करिए उस चीज़ को लेके, ताकि आप अपने नेगेटिव इमोशंस को, ताकि आप अपने नेगेटिव थॉट्स को रैशनलाइज कर पाएँ। जो भी थॉट आपके माइंड में आया है उसे चैलेंज करो, अपने माइंड को पूछो क्या ये फैक्ट है या सिर्फ आपका अजम्पशन है, क्या ये सोसाइटी के प्रेजुडिस की वजह से आपके माइंड में आया है या फिर आपकी खुद की फीलिंग है। हमेशा अपने आप से पूछो। Surround yourself with supportive people. हमेशा ऐसे लोगों के आसपास रहो, ऐसे लोगों के साथ ग्रुप में रहो जो आपको सपोर्ट करे, जो इस मेंटालिटी को सपोर्ट करते हैं। कोई भी हो सकता है, आपके फैमिली मेंबर्स हो सकते हैं, आपके फ्रेंड्स हो सकते हैं या L G B T Q group के लोग भी हो सकते हैं। And last is seek professional help. ऐसे थेरापिस्ट को ढूंढो जिनको पता हो L G B T Q community के क्या क्या इश्यूज होते हैं और वो आपको अच्छे से गाइड करे, आपको एडवाइस करे, आपकी अच्छे से थेरापी ले, आपको ऐसी टेक्निक सिखाए जिससे आप इन सभी इश्यूज को ओवरकम कर सकते हो। याद रखिए, internalized homophobia से डील करना एक जर्नी है, ये रातों रात कभी नहीं होगा। It will take time, it will take patience and your efforts and courage. अगर आप इतना इन्वेस्ट कर सकते हो तो डेफिनेटली आप इससे ओवरकम बहुत जल्द कर पाएंगे। My good wishes are with you. अगर आप भी internalized homophobia से स्ट्रगल कर रहे हो तो मत भूलिए, हेल्प is always available. आपके शहर में कोई भी थेरेपिस्ट हो, साइकेट्रिस्ट हो, उससे कंसल्ट करिए। आप ऑनलाइन भी कंसल्ट कर सकते हो। अगर आप इस चीज़ से सफ़र कर रहे हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइए। और अगर आपने ऑलरेडी इस चीज़ को फील किया है और इसे ओवरकम किया है तो प्लीज़ अपनी स्टोरी दूसरों के साथ शेयर करिए। उन लोगों के लिए स्पेशली जो इन सब चीज़ों से गुजर रहे हैं, आप अपने एक्सपीरियंसेस के ज़रिए उनकी डेफिनेटली हेल्प कर सकते हो, उनकी मदद कर सकते हो। अब इस वीडियो के लिए एक लाइक तो ज़रूर बनता है। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care of your mental health.